हलो एव्रिवन, वेलकम बैक माई योटूब चनल, एसी साइन्स जोन, तो फ्रेंट्स आज हम दिसकस करेंगे फाइप किंडम क्लासिफिकेशन और विटकर्स क्लासिफिकेशन के बारे में, तो फ्रेंट्स अगर आप हमारे चनल पे नए हैं, तो प्लीज हमारे चनल को लाइक शेर और सस्क्राइब जरूर करें ताकि आप जब हम लोग न्यूव वीडियो डाले तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं फाइब किंग्डम क्लासिफिकेशन और वेटकर्स क्लासिफिकेशन तो फ्रेंड्स देखते हैं सबसे पहले मॉडरन क्लासिफिकेशन आफ लिविंग बेंग फाइब किंग्डम क्लासिफिकेशन तो इसमें वेटकर नामक जो संटिष्ट जो थे उन्होंने जो आ लिविंग वर्ड्स है उसको किसमें फाइब किंग्डम में इसको क्लासिफिकेशन तो उसका मेन बेस यह था कि बेज आप classification तो फर्श्ट देखते हैं the absence are presence of nuclear membrane जो कोई भी जो और गरी जो होता है उसमें nuclear membrane के present या फिर absence उसके बेज पे क्या की गए इसको classify की गए मतलब अगर उसमें nuclear membrane present है तो वो eukaryates है और उसमें nuclear membrane present नहीं है तो वह क्या है प्रोकुरार्स है अब उसके बाद है लेवल आप और्गनेजेसन ये क्या है या तो मल्टिसलूलर है या फिर योनिकलूलर है उसके बीस पर प्योठ क्या दिया है PC अप्रोशेश आप जैसे कि वो खुड photosynthesis की process अब करती है, तो वो क्या है, autotropic है, अगर वो photosynthesis की process नहीं कर पा रही है, तो वो क्या है, heterotropic है, तो friends, देखते हैं, 5 kingdom classification में, vectors classification, फर्ष्ट इसमें divide किया गया है, विट्सकर्स ने, procreats और eukreat, और जो living things है, और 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 यूनिसलूलर होने के करण इसको kingdom मुनेरा में रखा गया है और साथ इसमें क्या होता है nuclear membrane लेकिंग होता है मतलब उसमें nuclear membrane प्रेजन नहीं होता है इस करण से और जो यूक्राइट जो होता है उसको डू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है किसकी सफा में एक multicellular में और क्या आपका unicellular में डिवाइड किया गया है तो होकर हम देखते है unicellular इसमें unicellular है तो इसको भी kingdom मुनेरा में होना चाहिए था तो इसको kingdom प्रोटिष्ट में रखा गया जैसे कि अमीबा पैरामिस्यम है यह और multicellular इसको भी कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया है टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है फर्ष्ट विदाउट सेल वाल जैसे कि एनिमीलिया जो kingdom जो होता है उसका उसमें nuclear membrane तो जो रहता है उसको भी टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है फर्ष्ट है do not perform photosynthesis able to perform photosynthesis जैसे कि able to perform photosynthesis में क्या होता है कि जो आज जो plants होते हैं वो क्या करते हैं उसमें chloroplast present रहता है जिसके वज़ए से वो क्या करते हैं हापे photosynthesis की process करते हैं और अपना food material तयार करते हैं तो इसको kingdom planty में रखा गया है अब देखते हैं do not perform photosynthesis just like fungi fungi में क्या आता है chloroplast present रहता है इस कारण से यह क्या करते हैं photosynthesis की process नहीं कर पाते हैं तो इसको kingdom fungi में रखा गया है तो चलिए देखते हैं first kingdom देखते हैं first kingdom monera kingdom monera जो है उसमें कोई भी जो organism है unicellular organism that lake a nuclear membrane और और प्रोक्राइट्स are classified under this kingdom क्योंकि इसमें nuclear membrane क्या होता है लेकिंग होता है present नहीं होता है इस करण से इसको किसमें प्रोक्राइट्स की रूप में इसको classify किया गया या भी उसके अंदर गत रखा गया है दूसरा organism में में भी autotropic are heterotropic और इसमें जो organism जो होता है वो क्या autotropic भी होता है और heterotropic जैस जैस्ट लाइक sinobacteria sinobacteria में क्या होता है green pigment क्या होता है present रहता है इस करण से क्या करता है photosynthesis की process करती है इस करण से यह autotropic भी होता है और just like कुछ-कुछ जो bacteria जो होती है हो से यह autotropic होता है अगला दिखते हैं सेयलवाल इस प्रिजेंट अरांद ड़सेयल मेंब्रेन जो सेयल Cafe जो मेंब्रेन इसमें जो प्रिजेंट रहता है इसके चार-उची चार-उच्ष का रहता है से वाथा क्यांते इससे क्या together क्या होता है क्यों趣 क्यों? क्यों कि plant में क्या आता है इसका cellulose का बना होता है फ्लांट में और इसमें जो किंडम जो मुनेरा जो है या फिर बेक्टिरिया है उसमें क्या किया गया है? peptido glycan, जो कि इसका बना होता है? compound format of protein and carbohydrate इस का रनसी क्या होता है? plant कर जो cell वाल होता है उसे different होता है तो example देखते हैं इसमें bacteria और cyanobacteria यह kingdom monnera की अंतरगत आते हैं next देखते हैं kingdom protesta kingdom protesta में all organisms of this kingdom are unicellular with nuclear membrane around the nuclear are eukaryotic cell तो देखो जैसे कि हम लोग kingdom protester और kingdom anemia दोनों को अगर comparison किया जाता है तो same character क्या ये भी kingdom protester भी क्या है अपका unicellular है और kingdom moniria भी क्या है unicellular है लेकिन different इसमें ये है कि nuclear membrane around the nucleus are eukaryotic cell जो nuclear membrane है क्या है nucleus के चार और ख्यार होता है present रहता है इसे currency इसको eukaryotic cell बोला जाता है second organism can be both autotropic or heterotropic और इसमें जो present जो organism जो होता है वो क्या हो सकता है आपका autotropic भी हो सकता है और क्या heterotropic भी हो सकता है और अगला है all life processes are carried out within the cell जो all life processes just like locomotion हो गया injection हो गया, digestion हो गया जितनी भी जो life process होती है वो क्या होता है एक ही cell में क्या होती है, complete होती है for example, amoeba, paramecium, yuglena sorry, end amoeba, yuglena ये क्या होता है आपका kingdom protestor के अंतरगत आते हैं अब दिखते हैं kingdom fungi तो most fungi are filamentous, they form network और filament that are called mycelium जो जितने भी जो fungi जो होती है, वो क्या होती है, ज्यादा तर filamentous होती है, और वो किसका formation करती है, network तो जो filament क्या करते हैं, network का formation करते हैं, उससे क्या बोला जाता है mycelium बोला जाता है तो organisms up this kingdom are heterotropic unicellular and multi-cellular eukerotic form तो इसमें जो kingdom जो होता है उसमें जो organism होता है, वो क्या होता है, heterotropic होता है unicellular या multi-cellular दोनों हो सकता है और यह क्या होता है, eukerotic form है क्यों कि ए well developed cell है, इस currency क्या होता है, Carlaージ में रहता है है, और अगला है, chloroplasts are absent in their cell देखो इसमें जो chloroplast जो होता है present नहीं होता है इसी गरण से समें photosynthesis की process नहीं होती है जो plant और इसमें जो main difference है वो क्या है chloroplast का है for example mucor yeast penicillium aspergerus यह सब क्या है फंजाई है फंजाई के एक्जामपल है तो friends आगे बढ़ते हैं kingdom planty या फिर plant kingdom all organism आप plant kingdom are multicellular eukaryotic form तो जितने भी जो all organism जो है plant kingdom के वो क्या होते है multicellular और किसके form में eukaryotic form में होते हैं और बोला गया most of plants have chloroplast in their cell that help them to photosynthesize thus they are autotropic जो plant जो होता है उसमें क्या होता है chloroplast present होता है जिसके currency क्या होता है इसमें photosynthesis की process होती है और यह क्या होते है autotropic जो स्वय अपना food material तयार करते हैं और इसका just opposite है जैसे कि आपका a marvell, toder, वो क्या होता है उसमें chloroplast present नहीं होता जो की वो क्या होता है किसी दूसरे parasciatic form में रहते हैं और दूसरे जो plants होते है उसमर क्या होते हैं depend रहते हैं तो आगे देखते हैं these have a cellul节 cell wall जो misma plant का cell wall जो होता है किससे बना होता है cellulose, cellulose का क्या होता है, बना होता है, for example, spiro gaira, जो क्या आप का, algae है, funeria, जो mosses हैs, cycas, date palm, neem, weed, ये क्या है, एंज Thursday Rachel Plant है, जो flowering plant बोल सकते हैं, तो फ्रेंस, जो flowering plant जो है उसको अलग-अलग parts में classify किया गया है, जिसको हुना detail रूप से, next video में देखेंगे जिसमें पार्टिकलर रूप से मॉज जैसे ब्राइफाइट्स, टेरिडोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म और एंज्योस्पर्म इन्समें क्या किया इसको क्लासिफाई किया जिसको मैं स्पेसलिस के लिए एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें पूरा डीटेल इसको पढ़ेंगे, next, Animal Kingdom, Animal Kingdom और मल्टी सेलुलर योकलरॉतिक हेटरो टर्पिक फार्म, जितने भी अनिम्नों के जो उर्गरिजम होते हैं, वो क्या होता हैं? Multicellular होते हैं और क्या है Eukerotic और Heterotropic Form जो कि इसमें Chloroplast present नहीं होता है इसका रंद से क्या होता है Heterotropic होते हैं जो other plant या पर किसी और पर क्या होता है Depend रहते है These do not have a sale wall अगर पूछा जाता है कि Plant Kingdom और Animal Kingdom में Main Difference क्या है तो उसका Main Difference क्या है Sale wall का है जैसी कि Animal में क्या होता है Sale wall present नहीं होता और Plant में क्या होता है Sale wall present होता है यही इसका Main Difference है अब देखते हैं It did not have chloroplast देखो इसमें बूला गया था यह heterotopies लिए क्योंकि इसमें chloroplast present नहीं होता है अगला More of nutrition in mainly by in patient They have a specialized organ of intake of food As for example sucking tube Women have mouth Birds have weak etc तो जैसे कि आल जो और्गनीज़ जो होता है उसमें nutrition के लिए क्या होता है एक specialized organ होता है जैसे कि intake करने के लिए अंतरगरहन करने के लिए तो example के रूप में बताया गया है butterfly butterfly है जूश sucking tube तो butterfly में special organ क्या है sucking tube second tube present रहता है और human have mouth bird have beak जैसे कि human में क्या होता है mouth होता है उसके थूप हम लोग क्या करते है food material को लेते हैं और जो birds से होता है उसमें beak beak पाई जाती है जिसके थूप हो क्या करते है food material को अंदर लेते हैं फिर grant करते हैं और most of the animal have specialized organs for movement जैसे कि जितने भी जो animals होते हैं उसमें special organ present होता है किसके लिए motion के लिए या फिर moving के movement के लिए जैसे कि हम लोग human being में क्या हता है human being में आपका food रहता है दो दो पैर रहते हैं और जो animal होते हैं उसमें इस तरीके से सब में specialized organ present होते हैं और जैसे कि birds वाट्स के हैं उसके लिए फिर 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 प्रेजेंट रहते हैं जिसके थूब वो क्या करते हैं उड़ते रहते हैं फर एक्जामपल lion फीस man hydra trapoorm muscles एक्सेक्टर क्या है animal kingdom के अंतरगत आते हैं थैंक यू फ्रेंड्स फार वाचिंग मैं वीडियो